बात एक मौत 100 सवाल की करेंगे दरसल उतराखन के उधम सिंग नगर में 50,000 की नामी खनन माफिया जफर को गिरफतार गरने गई यूपी की मुरादाबाद पुलिस पर खनन माफिया के साथियों ने फारिंग कर दी जबावी कारिवाई में ब्लॉक प्रमुख की पत्नी की गो भीरता को देखते हुए मौके पर दोनों राज्यों की पुलिस प्यानाथ है दरसल खनन माफिया जफर 50,000 का इनामी है बुदवार श्राम करीब 4 बजे मुरादाबाद की ठाकुर द्वारब थाना की पुलिस और सुजी की टीम उसके बारे में पता लगाने उसे पकड़ने सभी को हस्पिटलाइस किया गया है लेकिन 50,000 का इनामिया जफर का अब तक कुछ भी पता नहीं है पुलिस के सामने एक बड़ी चुनोती है जफर को गिरफतार करने की मुरादाबाद से ये खनन माफिया उत्राखन भागा था और अब दोनों राज्यों की पुलिस वहाँ पर लगतार दबिश दे रही है तलाश कर रही है अब तक इस मामले में क्या डेवलप्मेंट रहा है उसकी जानकारी आपको दे रहे हैं यूवी पुलिस पर गोली मारने का आरोब है दरसल ब्लॉक प्रमुक की पतनी की जान चली गई है इस बास से ग्रामिडों में गुस्स भी दिखाई दिया और एनेट 74 को जाम किया गया मुरादा बास से भागे खनन माफिया जफर को पकड़ने के लिए पुलिस पहुची थी एसोजी की टीम के साथ और उसी वक्त ये पूरा विवाद हुआ फारिंग के दौरान ब्लॉक प्रमुक की पतनी गुरपीत कौर की जानकारी मिल चुकी है उनको सकुषल बरामत किया गया है। बहुत ही गंबी रूप से मार्ट पीट की गई और जब पुलिस कर्मियों ने भागने का प्रयास किया तो उसमें बेतरती फारिंग भी की गई है। अब भी शुरू में हमने बताया था कि पांच लोग इसके अंदर इंजर्ड है जिसमें दो पुलिस कर्मियों की गोली लगी है। इंस्पेक्टर ठाकुर द्वारा है उनके बारे में भी ये सूचना प्राप्त हुई है कि उनको भी गंबी रिंजरी है, बुलिट इंजरी संभवता उनको भी हो सकती है पांच के अंदर और वो भी अपना इलाज कराने के लिए पहुँचे हैं। जफर जो है इसके उपर 50,000 रुपे का इनाम था और बेसिकली जो है वहाँ पर जो टीम हमारी गई थी उसमें सोजी की गाड़ी भी जो है वहाँ पुलिस के साथ नोग जोग के दौरान चली गोली से जेश्टो ब्लॉग प्रमुख की पत्नी दर्दनाख मौत हो गई। और मौत से गुसाई सैकों लोगों ने घंटों तक एनाच चोहतर को जाम रखा। उतराखन पुलिस के मान मनोवल के बाद लोगों ने जाम को खोला भी। बता दे कि बांच्वित की तलाश में पुलिस ब्लॉग प्रमुख के घर पर दविश्प्रे ने पहुचे थे। जह के बाद ये विवाद काफी बढ़ गया तस्विर आप देख रहे हैं रात के समय की ये तस्विरे हैं और पांस सिपाहिस पूरे मामले में जखनी है। तो दस बारे लोग उपर ही आगे चत्पे उपर उपर आगे तो हमने उनने बुच्छा कोन हो कैसे आयो कहां से आयो उनके सब के आद में पिस्तल दे तो जब हमने उनको मना किया कि भी नीचे जाओ उनने का कि हम किसी ड्रेवर के लिए था कर तुमारा कोई ड्रेवर है पुला लो और तलाश ही ले लो जावी लेनी है तो उपर से उन्हें नीचे बार जाने के लिए कि नीचे जाओ दस बारा लोग थे एक ने पिस्टल निकाला लेडिस भी आगी थी वहां पर पकड़के दिये विना बर्दी के यूपी से हमारे पुलिस वाली जो भी कैसा है ह हमारी पुलिस क्या कर रही थी और पकड़के देने के बाद उन्हें छोड़ दे जाता क्यों पूरी पुलिस इसमें दोसी है मैं दावे से कह सकता हूं सारे सारे मिलेवे हैं सारे ब्रेस्ट है एक रेतिका ट्रक बिना 500 रुपे दिये निकल नहीं सकता एक मोटर सैकल बाला पुलिस के निकल नहीं सकता तो क्या इतने लोग प्राइबेट भर दिम आकर और एक हत्या करके चले जाते हैं क्या है पुलिस की बिना मर्जी के संबब है बुलर जी यहां के रहने वाले सम्मानित नागरिक है और सम्मानित जो है जैस्ट ब्लॉक प्रमुक है इनकी यहां जो है यूपी से मुरादाबाद से टीम आई थी और जो है जो यहां के उदम सिंग नगर पुलिस के बिल्कुल कोई भी बिना इतला दिये बिना नॉलेच के जो है टीम ने यहां रेट करी और जिसमें प्राथमिक दुरिश्टा यह हूँ आए कि उसमें कोई वर्दी में न की हो गई है और अब खबर मुरादाबाद से बड़ी जानकारी आपको दे कल हुए बवाल में लापता दोनों पुलिस वाले सकुशन मिल चुके हैं जिहां एसोजी प्रभारी इंस्पेक्टर रविंद्र और सिपाही मनोज सकुशन मिल चुके हैं मुरादाबाद पुलिस ने राहत की सांस ली है दरसल 50,000 का इनामी गैंग्श्टर जफर अली उसके साथी अभी भी गिरफ्त से बाहर हैं पुलिस के और यूपी और उत्राखंड की पुलिस आरूपियों की तलाश में जुटी हुई है कल का ये पूरा मामला है बताएं आपको कि कल जब बवाल हुआ तो दो पुलिस वाले लापता हो गए थे अब उनकी जानकारी मिल चुकी है कि 50,000 का जो इनामिया है वो पुलिस की गिरफ्त से बाहर है कल पुलिस के टीम पर फारिंग की गए बताया जा रहा है कि पुलिस के उपर भी ये आरोप है उबेदूर रह्मान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं उबेदूर रह्मान और क्या development इस पूरे मामले में अब तक क्या process अब तक रहा है क्या जानकारी मिल पा रही है जाफर को तलाशने के लिए किस तरीके की अब तयारी उबेदूर रह्मान क्या आपको आवास में पा रही है यूपी और उत्राखन की पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है लगातार और सबसे बड़ी चुनौती जफर की गिरफतारी इस वक्त बनी हुई है लेकिन सवाल यही है कि पुलिस की टीम पर जो आरोप रहे हैं कि साधी वर्दी में पुलिस की टीम पहुचे उत्राखन की पुलिस वहां साथ में नहीं रहे यह जो तमाम आरोप है उस पर क्या प्रतिक्रिया होती है यह भी देखना होगा ख्रण करकते हैं, पुलिस कुलिया कहां चोटे लुटे हैं, और फिखन अ में पैरों इसी चयोषजरे टी आरो कि में लए फे अर्क यह जगॉджादाक्टार्चार्या है च्पित अ कि है, जजावस्तार, आप जबछान कर थे जोन आपको हैं आप लोगों को बंदत बना लिया गया था मापको है काँ कहा ले गए आपको आप भागत हुए कहा पहुच गयते हैं पहुच गयते हैं और इस खबर पर जादो जानकारी के साथ मुरादाबास से उबेदुर्रह्मान मेरे सहियोगी लाइव इस वक्त जुड़ चुके हैं। उबेदुरह्मान क्या जानकारी इस वक्त मिल पा रही हैं। मुरदवाद पुलिस पर तो मुरदवाद पुलिस के आला देकारियों के कहना हैं। चुका और पुलिस उसका पीछा करते करते वहाँ पहुच गई और वहाँ पर जो पुलिस कर्मियों को बंदग बना लिया गया। उनके हतियार चीन ले गए उनको बोली मारी गई और इसी सब बबाल में वहाँ जो बिलॉक पुलिक थे उनकी पतली की भी मौत हुई। तो इस मामले में दोनों तरफ से मुख़मे दर्ज हुए हैं एक मुख़मा मुरादवाद पुलिस ने ठाकरदवारा कोतवाली में दर्ज किया है जो गैंगेस्टर है उसके नामजद और उसके 30-35 साथियों के खिलाफ पुलिस वालों को बंदग बनाना हतियार लूटना औ और दूसी तरफ जो महिला की मौत हुई है तो उत्राखंड के कुंड़ा थाने में एक मुख़मा दस से बारा अग्याद पुलिस वालों के खिलाफ जो उत्राखंड पुलिस है उसने दर्ज किया है पीडित के पती की तरफ से तो दोनों राज्यों की पुलिस इस वक्त पर लाखा है तो उसकी अभी खोजबीन जो है उत्तर प्रदेश पुलिस और उत्राखंड पुलिस की कई टीमें लगी हुई है लेकिन अभी उसका कोई सुराख नहीं मिल पाया है जी ठीक है बहुत शुक्रिया उवेदुर रह्मान तमाम जानकारी के लिए आप नजर बना के रखिएगा आगे भी आपसे अपडेट लेंगे और अब पांच तस्वीरे दिखाते हैं जो नोग जोग कल हुई है जो पूरा विवाद पन पा है उसको लेकर कुछ तस्वीरे एवीपी गंगा के पास है वो अब हम आपके सामने रखेंगी क्योंकि पुलिस टीम पर भी आ को लेकर अब पूरा ये विवाद बढ़ा हुआ है आगे बढ़ते हैं विपी गंगा के पास पुलिस और ग्रामिडों के बीच नोग जोग का वीडियो भी आ चुका है दबीश के दौरान पुलिस की ग्रामिडों के साथ जड़ब कुई थी और खनन माफिया जफर को साधी वर्दी में पकड़ने गई की वहाँ पर पुलिस और उत्राखन के जस्पुर में यूपी पुलिस के जवानों पर फारिंग की गई दखिए वो वीडियो भी आपको दिखा रहे हैं सानिया लोगों ने यूपी पुलिस के जवानों के साथ मारपीड की जिसमें पांच पु पूछा भी कि आप लोकल पुलिस को लेकर क्यों नहीं आए इसी बात को लेकर शायद वहां पर विवाद बहुत जादा बढ़ गया और उसके बाद लोगों ने पुलिस वालों पर हमला किया इसके बाद जवाबी फारिंग की गई और इसमें फारिंग में एक महिला की मौत हो इसके बाद माहौल काफी बिगड़ गया लेकिन काश्रीपूर में गोली कांट में इस वक्त सबसे बड़ी चुनाती यही है कि आखिर जफर की गिरहतारी कब होगी जफर के तलाश में के लिए जफर को जूनने के लिए वहाँ पर पुलिस पहुचे थी लेकिन पुलिस के ह खाली रहें अभी भी सबसे बड़ी चुनाती यही है जो तस्विरे सामने आ रही है वो हम आपको लगातार दिखा रहें जो ये वीडियो आप देख रहे हैं ये कल का वीडियो है जहां पर पुलिस के साथ काफी नोग जोख हुई लोग इस बात का बहुत विरोत कर रहे थ आप पुलिसरे गारी के आपके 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 अबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी